हेलो फ्रेंड्स, वह मुझसे खाना पकवाता है। मुझे हर हाल में ये काम करवाना है। वह मेरे से किताब पढ़वा रहा है। आप देख सकते हैं ये सब सेंटेंसेस में सब्जेक्ट खुद काम नहीं कर रहा है, बल्कि किसी और से करवा रहा है। तो ये सब सेंटेंसेस में जो वर्ब्स का यूज़ हुआ है उसको हम causative verbs बोलते हैं। causative verbs का यूज़ हम उस सेंटेंसेस में करते हैं जहाँ पे सब्जेक्ट खुद काम को नहीं करता है, बल्कि किसी और से करवाता है। वैसे तो causative verbs बहुत सारे होते हैं, जैसे कि let, make, get, help, have, etcetera etcetera. But आज की इस video में हम Make और Get के बारे में सीखेंगे। मोस्टली हम अपने सेंटेंसेस में Make और Get का यूज़ ज़्यादातर करते हैं। तो चलिए देखते हैं एक के बाद एक। तो पहले देखते हैं Make। Make का यूज़ हम तब करते हैं जब हम किसी को फोर्स करके या कॉम्पेल करके कोई कोई भी काम को करवाते हैं। इसको सेंटेंस में यूज़ करने का रूल है, पहले सब्जेक्ट, फिर उसके बाद causative verb, फिर उस पर्सन या वो चीज़ को दिखाना है जिसके द्वारा हम वो काम को करवाना चाहते हैं, फिर उसके बाद वर्ब और लास्ट में हमको ऑब्जेक्ट को शो करना है। यहाँ पे जो वर्ब है वो हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहेगा और जो Make है वो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा, जैसे कि makes, making, made, like this. So let's see some examples of it to get a clear concept. तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, मेरे भाई ने मुझसे झूठ बुलवाया। My brother made me tell a lie. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेंटेंस पास्ट में है, इसीलिए Make के बदले मेड का यूज़ हुआ है। और यहाँ पे ये जो सब्जेक्ट है मेरा भाई, मतलब my brother, उसने खुद काम को नहीं किया है, उसने मेरे से काम को करवाया है। Actually I was not ready to tell a lie, my brother forced me to tell a lie. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो झूठ बोलने का काम है ये फोर्सफुली हुआ है। वह मेरे से किताब पढ़वा रहा है। He is making me read this book. आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो किताब पढ़ रही हूँ मैं अपनी मर्ज़ी से नहीं पढ़ रही हूँ, वो मुझे फोर्सफुली ये काम को करवा रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे हमने Make का यूज़ किया है। उसकी बीवी उससे खाना पकवाती है। His wife makes him cook the food. आप देख सकते हैं ये एक रेगुलर एक्शन है, तो इसीलिए हमने प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस का यूज़ किया है। अब चलिए देखते हैं इसका पैसिव फॉर्म। इसके पैसिव फॉर्म में हमको टू का यूज़ करना है और जिसके द्वारा हम काम को करवा रहे हैं उसको एज ए सब्जेक्ट शो करना है।
तो चलिए एग्जाम्पल्स की मदद से इसको समझते हैं। He makes her weep every day. वह उसे रोज़ रुलाता है। ये सेंटेंस एक्टिव में है तो इसका पैसिव होगा she is made to weep every day. उसे रोज़ रुलाया जाता है। यहाँ पे कोई एक लड़की है जिसके ऊपर वो एक्शन हो रहा है, तो इसीलिए हमने सी को एज ए सब्जेक्ट शो किया है और ये सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट में है, इसीलिए हमने इज़ मेड का यूज़ किया है। और जैसे कि एज ए रूल, रूल के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि मेड के बाद हमने टू का यूज़ किया है। हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है ही मेड अस अंडरस्टैंड। उसने हमें समझाया। इसका पैसिव होगा we were made to understand. हमने समझ, हमें समझाया गया। ये सेंटेंस सिंपल पास्ट में है, इसीलिए हमने वर का यूज़ किया है। My mother made me eat the vegetables. मेरी माँ ने मुझे सब्जी खिलाई। इसका पैसिव होगा I was made to eat the vegetables. मुझे सब्जी खिलाई गई। तो आप यहाँ पे बाय लगा के सब्जेक्ट को दिखा सकते हैं या फिर नहीं भी दिखा सकते हैं। अब चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट causative verb जो कि है Get. अगर हम कोई भी काम किसी को कन्विंस करके या एनकरेज करके करवाते हैं तब हम उस केस में Get का यूज़ करते हैं। इसको सेंटेंस में यूज़ करने का रूल है पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर उसके बाद Get और उसके बाद हमको उस पर्सन या चीज़ को दिखाना है कि जिसके द्वारा हम काम को करवा रहे हैं, फिर टू और लास्ट में हमको वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करना है। इसके एग्जाम्पल में आता है I got Neetu to write my speech for Independence Day. मैंने इंडिपेंडेंस डे के लिए मेरा जो स्पीच है वो नीतू से लिखवाया। इसका मतलब कि मैंने नीतू को कन्विंस किया कि वो मेरा स्पीच लिख दे। आप देख सकते हैं ये सेंटेंस सिंपल पास्ट में है, इसीलिए हमने Get के बदले गॉट का यूज़ किया है। Manish got him to repair your laptop. Manish ने उसको कन्विंस किया कि वो तुम्हारा लैपटॉप ठीक कर दे। Did you get him to read the story? क्या तुमने उसको कन्विंस किया था कि वो ये स्टोरी या कहानी पढ़े? How do you get her to cook food for you? She never listens to anyone. तुम उसको कैसे तुम्हारे लिए खाना बनवाने के लिए मनाते हो? वो तो किसी की नहीं सुनती। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो Get है वो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है। अब चलिए देखते हैं इसका पैसिव फॉर्म। Get को जब हमको पैसिव में यूज़ करना है तब Get टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होगा और वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ होगा और यहाँ पे हमको टू का यूज़ नहीं करना है। जैसे कि हमने हमारे पहले एग्जाम्पल में देखा था Manish got him to repair your laptop, ये था इसका एक्टिव फॉर्म। इसका पैसिव होगा Manish got your laptop repaired. I will get my son to do this work. मैं अपने बेटे से ये काम करवा लूँगी। ये सेंटेंस एक्टिव में है। It means I will convince my son to do this work. इसका पैसिव होगा I will get this work done. आप बाय माई सन लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं। My washing machine is broken, I need to get it repaired. मेरा वॉशिंग मशीन ख़राब हो गया है, मुझे इसको रिपेयर करवाना है। I am going to get my hair cut tomorrow. मुझे कल बाल कटवाना है।
I have to get this work done by any means. मुझे हर हाल में यह काम करवाना है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने देखा हम Make का यूज़ तब करते हैं जब हमको किसी को कोई काम फोर्सफुली करवाना होता है, जबकि हम Get का यूज़ तब करते हैं जब हम किसी को कन्विंस करके या एनकरेज करके कोई काम करवाते हैं। Make के एक्टिव में टू का यूज़ नहीं होता है, जबकि इसके पैसिव में टू का यूज़ होता है। और Make के एक्टिव में जो रिसीवर होता है वो पैसिव में वो सब्जेक्ट बन जाता है। Get के केस में इसका उल्टा होता है। Get के एक्टिव में हमको टू का यूज़ करना होता है और उसके साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करना होता है, जबकि इसके पैसिव में हमको टू का यूज़ नहीं करना होता है और उसके साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करना होता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और Make और Get के बीच में अगर कोई कन्फ्यूज़न था तो क्लियर हो गया होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। Till then bye, take care.